नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आज की वीडियो में। आज हम बात करेंगे भारतीय संविधान की उद्देशिका या प्रस्तावना से संबंधित प्रश्नों के बारे में। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। और हाँ, अगर आपको इन क्वेश्चंस के सही सही जवाब आते हैं तो फटाफट कमेंट बॉक्स में टाइप कर दीजिएगा। आज का जो हमारा पहला प्रश्न है, संविधान सभा में उद्देश्य प्रस्ताव किसने व कब प्रस्तुत किया था? पंडित जवाहरलाल नेहरू, भीमराव अंबेडकर, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद या अबुल कलाम आजाद। तो दोस्तों इसका सही जवाब है पंडित जवाहरलाल नेहरू ने 13 दिसंबर 1946 को संविधान सभा में उद्देश्य प्रस्ताव किया था। ठीक है, और इस उद्देश्य को 22 जनवरी उन्नीस सौ सैंतालीस को स्वीकृत किया गया था। किसने प्रस्ताव किया था? पंडित जवाहरलाल नेहरू ने, और इसे स्वीकृत कब किया गया? 22 जनवरी उन्नीस सौ सैंतालीस को। सेकंड क्वेश्चन है, भारतीय संविधान की उद्देशिका या प्रस्तावना किससे प्रेरित है? पंडित जवाहरलाल नेहरू द्वारा प्रस्तुत उद्देश्य प्रस्ताव से, ऑस्ट्रेलिया के संविधान से, या इन इनमें से कोई नहीं, या उपयुक्त दोनों। तो दोस्तों ये इसका सही जवाब है, यानी कि ये जो भारतीय संविधान की जो उद्देशिका या प्रस्तावना है वो पंडित जवाहरलाल नेहरू के जो उनके द्वारा जो प्रस्तुत उद्देश्य किया गया था उससे और ऑस्ट्रेलिया के संविधान से प्रेरित है। थर्ड क्वेश्चन है, संविधान निर्माताओं के विचारों को जानने की कुंजी किसे कहा जाता है? भाग ए को, समानता के अधिकार को, उद्देशिका को, या मूल अधिकार। ठीक है, तो इसका सही जवाब होगा उद्देशिका। ठीक है, क्योंकि उद्देशिका में वो सभी चीज़ें लिखी गई, उन सभी संविधान में जो चीज़ें लिखी गई हैं उन सबका सार किसके अंदर विस्तृत है? उद्देशिका में। जैसे कि हम लोग निबंध लिखते हैं तो उसके अंदर जो प्रस्तावना लिखी होती है वो जो निबंध का जो सार लिखा होता है वो किसमें लिखा हुआ है? उद्देशिका में। इसलिए संविधान निर्माताओं के विचारों को जानने की कुंजियों से क्या कहा गया है? उद्देशिका। चौथा क्वेश्चन है, मूल उद्देशिका में भारत को कैसा राज्य बनाने का संकल्प लिया गया था? संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न या लोकतंत्रात्मक गणराज्य। ठीक है, तो मूल उद्देशिका में भारत को दोनों, ठीक है, संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न और लोकतांत्रिक तंत्रात्मक गणराज्य दोनों ही बनाने का निर्णय लिया गया था। पांचवा क्वेश्चन है, वर्तमान में भारतीय संविधान की प्रस्तावना में भारत को किस रूप में घोषित किया गया है? संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न, लोकतंत्रात्मक गणराज्य, समाजवादी व पंथ निरपेक्ष, या उपयुक्त सभी। ठीक है, तो इसका सही जवाब है उपयुक्त सभी, क्योंकि संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न भी इसमें बाद में शामिल किया गया और समाजवादी व पंथ निरपेक्ष भी इसमें शामिल किए गए। छठा क्वेश्चन है, किस संविधान संशोधन के माध्यम से प्रस्तावना के प्रथम पैरा में समाजवादी और पंथ निरपेक्ष शब्द तथा छठा पैरा में और अखंडता शब्द जोड़ा गया? ठीक है, किस संविधान संशोधन के माध्यम से प्रस्तावना के प्रथम पैरा में समाजवादी और पंथ निरपेक्ष शब्द तथा छठे पैरा में अखंडता का शब्द जोड़ा गया। तो ये जोड़ा गया था बयालीसवें संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ छिहत्तर के द्वारा। ये काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है, कई बार एग्जाम्स में पूछा गया है कि आ, ये जो तीन शब्द थे समाजवादी, पंथ निरपेक्ष और अखंडता, किस संविधान संशोधन के तहत जोड़े गए? तो बयालीसवें संविधान संशोधन के तहत ये जोड़े गए थे 1976 में। सातवां क्वेश्चन है, इन री बेरुबारी वाद 1960 के संबंध में सत्य कथन है। इनमें से कौन सा कथन सत्य है? उद्देशिका संविधान का अंग नहीं है। जहां संविधान की भाषा संदिग्ध या अस्पष्ट हो वहां उद्देशिका संविधान निर्माताओं को आशय को समझने में सहायक है, या उद्देशिका संविधान निर्माताओं के विचारों की जानने की कुंजी है। तो ये जो तीनों हैं ये सभी सही हैं। किसके संबंध में? इन री बेरुबारी वाद 1960 के संबंध में। हमारा आठवां प्रश्न है, केशवानंद भारती बनाम केरल राज्य। 1973 बाद में सर्वोच्च न्यायालय द्वारा दिए गए निर्णयों में सत्य कथन है। उद्देशिका संविधान का अभिन्न अंग है। उद्देशिका में संशोधन किया जा सकता है आधारभूत मूलभूत ढांचे को छेड़े बिना। उद्देशिका न्याय योग्य नहीं है। संविधान के निर्वाचन में उद्देशिका का बहुत महत्व है। ठीक है, तो ये जो सारे जो कथन हैं, चारों कथन हैं वो बिल्कुल सही है कि उद्देश्य संविधान का अभिन्न अंग है, इसमें संशोधन किया जा सकता है लेकिन मूलभूत ढांचे को छेड़े बिना। उद्देशिका न्याय योग्य नहीं है। ठीक है, क्योंकि इसमें केवल सार लिखा गया है जबकि कंप्लीट जो है वो अपने संविधान में है। संविधान के निर्वाचन में उद्देशिका का बहुत महत्व है। नौवां प्रश्न है, किस विवाद में न्यायमूर्ति हिदायतुल्लाह ने उद्देशिका को संविधान की मूल आत्मा कहा है? यानी कौन से किस विवाद में न्यायमूर्ति हिदायतुल्लाह ने उद्देशिका को संविधान की मूल आत्मा कहा है? बेरुबारी संघवाद, गोलकनाथ बनाम पंजाब राज्यवाद, विश्वेश्वर नाथवाद या भीखाजी बनाम मध्य प्रदेश राज्यवाद। तो इसका सही जवाब है गोलकनाथ बनाम पंजाब राज्यवाद में, यानी कि इन्होंने कहा है कि उद्देशिका संविधान की मूल आत्मा है। ध्यान रखिएगा कि के एम मुंशी ने उद्देशिका को राजनीतिक जन्मपत्री कहा है, ठीक है, और डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने अनुच्छेद 32 को संवैधानिक उपचारों का अधिकार को संविधान की आत्मा कहा है, जबकि हिदायतुल्लाह ने किसे कहा है भाई? उद्देशिका को, ठीक है, संविधान की मूल आत्मा, जबकि डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी ने अनुच्छेद 32 को संविधान उपचारों के अधिकार को संविधान की आत्मा कहा है।
दसवां प्रश्न है, उद्देशिका का आरंभ होता है हमारे कर्तव्य से, हम लोग, हम भारत के लोग से या इनमें से कोई नहीं। ठीक है, तो उद्देशिका आरंभ होता है हम भारत के लोग से। ठीक है, किससे होता है? हम भारत के लोग से। इसका तात्पर्य है संविधान का मूल स्रोत शासन की सर्वोच्च सत्ता भारत की जनता में निहित होगी। वहीं समस्त शक्तियों का केंद्र कौन होगा? बिंदु, भारत की जनता। ग्यारह प्रश्न है, भारतीय संविधान द्वारा प्रदत्त संप्रभुता किसमें निहित है? भारत की जनता में, प्रधानमंत्री में, राष्ट्रपति में या इनमें से कोई नहीं। तो भारतीय संविधान द्वारा प्रदत्त जो संप्रभुता है वो भारत की जनता में निहित होगी। किसमें निहित होगी? भारत की जनता में। बारह क्वेश्चन है, प्रस्तावना में क्या संकल्प लिया गया है? जो भारतीय संविधान की जो उद्देश्य या प्रस्तावना है उसमें क्या संकल्प लिया गया? व्यक्ति की गरिमा, राष्ट्र की एकता, राष्ट्र की अखंडता, उपयुक्त सभी। तो प्रस्तावना में इन सभी के बारे में संकल्प लिया गया है, व्यक्ति की गरिमा, राष्ट्र की एकता और राष्ट्र की अखंडता के बारे में। तेरहवां क्वेश्चन है, संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न शब्द का क्या अर्थ है? भारत अपने आंतरिक एवं बाह्य मामलों में पूर्णतः अधीन है। भारत अपने आंतरिक मामलों में पूर्णतः स्वतंत्र है परंतु पर बाह्य में नहीं। भारत अपने बाह्य मामलों में पूर्णतः स्वतंत्र पर आंतरिक में नहीं। भारत अपने आंतरिक एवं बाह्य मामलों में पूर्णतः स्वतंत्र है। तो इसका सही जवाब क्या होगा कि बाह्य भारत अपने आंतरिक एवं बाहरी मामलों दोनों में पूर्णतः स्वतंत्र है। धर्मनिरपेक्ष शब्द का क्या तात्पर्य है? राज्य का कोई धर्म नहीं है, राज्य का एक ही धर्म है। राज्य अपने हिसाब से किसी पर कोई भी धर्म थोप सकता है या इनमें से कोई नहीं। तो धर्म धर्मनिरपेक्ष शब्द का जो तात्पर्य है वो होगा कि राज्य का कोई धर्म नहीं है, सब अपनी मर्जी से किसी भी धर्म का अब मान सकते हैं, पालन कर सकते हैं, उनके नियमों का पालन कर सकते हैं। पंद्रहवां क्वेश्चन है, भारतीय संविधान की प्रस्तावना में वर्णित उद्देश्यों एवं आदर्शों की व्याख्या संविधान में कहाँ की गई है? ठीक है, भारतीय संविधान की प्रस्तावना में वर्णित उद्देश्यों एवं आदर्शों की व्याख्या संविधान में कहाँ की गई है? मूल अधिकारों के अध्यायों में, नीति निर्देशक तत्वों के अध्यायों में, मूल कर्तव्य के अध्यायों में या उपयुक्त सभी। ठीक है, तो प्रस्तावना में वर्णित जो उद्देश्य हैं उनके आदर्शों की व्याख्या मूल अधिकारों में की गई है, नीति निर्देशक तत्वों के अध्यायों में की गई है और मौलिक कर्तव्यों के अध्यायों में भी की गई है। इससे जो आगे वाले क्वेश्चन हम नेक्स्ट वीडियो में पढ़ने वाले हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो लाइक करना आप बिल्कुल ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।